जहिंद साथियों स्वागा थे आपका यूटूब चैनल कहा है या जीस वर्ड में दोस्तों विगत कई महीनों से यूपी पुलिस कंस्टेवल की भरती सिर्फ और सिर्फ कागजों और पेपरों में आ रही है और साल के अंत तक पूरी भी करा ली जा रही है उसी क्रम में आज की जो निउज निकल के आ रही है वह 34,000 प्लस पदों से संबंदित है और इसमें जो कुछ लिखा है नई बात उसमें आनलाइन एक्जाम का जिक्र किया हुआ है और वर्स के अंत तक भरती को कराने की बात की गई है तो चलिए देखते हैं आज का हम अपना निउज का पिपर और दोस्ति यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो यहाँ पर किसी भी गवर्मेंट एक्जाम से संबंदित नोटिफिकेशन पाने के लिए साथ इसाथ GSGK से संबंदित टापिक पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और घंटे की निशान को भी दबाना है ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे वीडियो को लाइक कोई कर दे और दोस्ति यदि आप रेडियो अपरेटर का फाम भरे हैं यहां किस पेपर का है तो पहले हम आपको किलियर कर देते हैं यहां जो पेपर है यहां पर आप देख सकते हैं जागरन.com यानि की जागरन जो निश पेपर आता है उसी की कटिंग है और यह आज की ही कटिंग है तो देखिए यहां पर पहले यह लिग दिया है वर्स के अंत तक हो पाएगी सिपाई भरती की परिख्या इसके अलमा यहाँ पर लिखा है उत्तर प्रदेश भरती वप्रोनति बोर्ड इस वर्स लगबग 40,000 पदों पर भरती प्रक्रिया आरंब करेगा सबसे बड़ी भरती आरक्षी यानि की कॉंस्टेबल की होगी जिसमें आरक्षी पुलिस के 26,210 पद तथा आरक्षी पी एसी के 8540 पदों पर भरती होनी है प्रदेश के पुलिस पर चर्थ अंस्थानों में अभी ट्रेनिंग की छमता कम होने के चलते सिपाई भरती की तैयारी कर रहे युवाओं को लंबा इंतजार करना पढ़ सकता है सिपाई भरती की प्रकिरिया आरंब हो गई है लेकिन आनलाइन लिकित पर इच्छा इस वर्स के अंत तक होने की उम्मीद है तो यहाँ पर देखिए दो तीन चीज लिखा है यहाँ पर लिखा है कि लंबा इंतजार करना पढ़ सकता है तो अब लंबा इंतजार का मतलब थोड़ा इंतजार करना पढ़ सकता है मतलब कब तक इस साब से तो लग रहा है भरती अभी आने में यानि कि अनलाइन होने में अभी टाइम लगेगा जनवरी में आने की संभाव नहीं कम हो जाती है और यहाँ पर लिखा है आनलाइन लिकित एक्जाम तो अब तक यूपी पुलिस कॉंस्टेबल के आफलाइन एक्जाम होते थे तो हो सकता है इस बार आपको आनलाइन एक्जाम देखने को मिल सकता है और वर्स के अंत तक परिच्छा होने की उमीद यानि की लिकित परिच्छा होने की उमीद है वर्स के अंत तक यानि की नौम पर दिसंबर तक तो यह भरती और थोड़ी लंबी खिच सकती है यहाँ पर लिखा है भरती बोड के अधिकारियों का कहना है कि जल्द कुसल खिलाडियों की भरती संपन हो जाएगी इसके साथी मृतक आसरित में दरोगा भरती का परिडाम भी इसी माहजारी करने की तयारी है इसके उपरांत नई भरती के प्रकिरिया तेजी आएगी उसमें और वरतमान मुख्या आरच्छी के प्रोनती पाने वाले 9000 से अधिक प्रसिच्छू उपनी रिच्छक के प्रसिच्छड पर प्रकिरिया चल रही है वहीं प्रसिच्छ निदे साले बीते हुए दिनों में 9000 पदों पर हुई उपनी रिच्छक वर्ष 2022 के सफल अभ्यरतियों के आधारबुद प्रसिच्छ जल आरम करने की तयारी में यानि कि जो UPSI का एक्जाम मेडिकल वगारा हो चुका है उसको जल्द ही ज्वाइनिंग यानि कि वह लोग ट्रेनिंग पे चले जाएंगे 31 जनवरी से ऐसा एक बार न्यूज निगल करके आया था यहाँ पर प्रदेश में पुलिस प्रसिच्छ संस्थानों की चमता 5650 है यानि कि 5650 ही केवल प्रसिच्छ में जाने की जगा है जिसे अब बढ़ा करके 11500 कर दिया गया है साथ ही सुल्तान पूर्वा जालाउन में दो नए प्रसिच्छ संस्थान भी खोले गए है हलाकि इसके बावजूद अभी सिफाई के 34000 से अधिक पदों पर भरती के बाद सफल अब भेरतियों की प्रसिच्छ बड़ी चुनावती होगी सासन पूलिस प्रसिच्छ संस्थानों की चमता बढ़ाने का लगतार प्रियास कर रहा है वहीं इस वर्ष फायर मैन की 1007 पद लग सकता है लेकिन यहां पर क्लियर नहीं किया है कि कब तक लग सकता है तो इस भरती में अभी आपको इंतिजार देख करना पड़ सकता है ठीक है बाकी यहां पर आप रेडियो अपरेटर का एक्जाम जल्द ही होगा मान की चलिए फरवरी लाश्ट या फिर मार्श तक हो झाल करना की में खिर मार्श तक होगा मन की को बाक्या है